सभी को नमस्कार। तो आज की ताजा खबर में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एक कल मैंने कहा भी था कि जब पूरा भारत एक साथ 22 जनवरी को, है ना, तो रामलला का स्वागत करेगा, तो संकल्प भी ऑफलाइन ऑनलाइन स्वागत के लिए तैयार है। तो ऑफलाइन बैच में आज तक संकल्प ने कभी भी छूट नहीं की, लेकिन 22 जनवरी यानी 20, 21, 22 तीन दिन में कोई ऑफलाइन विद्यार्थी अगर रजिस्ट्रेशन करवाता है तो फीस तो देखो कंप्लीट देनी पड़ती है, लेकिन 25%, 25% उसको छूट मिल जाएगी। सभी कोर्स पर मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये में ऑनलाइन आपको उपलब्ध हो जाएंगे। सदियों का सपना पूरा, अयोध्या के नवनिर्मित राम मंदिर में पहली बार पधारे रामलला। तो जो आपके सामने है कि रामलला की मूर्ति को बुधवार को क्रेन से नवनिर्मित मंदिर परिसर में लाया गया और इस दौरान मूर्तिकार अरुण योगीराज भी मौजूद थे और वह स्थान जहां मूर्ति स्थापित की जाएगी, यहाँ पे मूर्ति स्थापित की जाएगी योगीराज और ये रामलला जी। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना क्योंकि सुर्खियां हैं एक ही और वो है राम जी की। तो आने वाले दिनों में क्वेश्चन राम जी पर पक्का है। अब धीरे धीरे नोट करते चलना और याद करते चलना, कहां से कौन सा क्वेश्चन पूछे वो उन पर है। देखिए ये कैप्टन है सविता पुनिया, भारत की महान दीवार के उपनाम से इनको जाना जाता है। तो भारतीय कैप्टन है हॉकी की। 2018 में इन्हें अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया था। तो महिला हॉकी ओलंपिक क्वालिफायर विश्व रैंकिंग में मेजबान भारत छठे स्थान पर, जबकि जर्मनी की टीम पांचवें नंबर पर है। टीम को जीत का भरोसा सविता। भारतीय टीम की कप्तान सविता पुनिया ने कहा है कि उनकी टीम जर्मनी से टक्कर लेने को पूरी तरह तैयार है। उन्होंने कहा है कि हम पिछले कुछ सालों से जर्मनी से कुछ मैच खेल चुके हैं और इस दौरान हमने अच्छा प्रदर्शन किया है। जर्मनी का डिफेंस काफी अच्छा है और हमारी कोशिश है हर मौके का फायदा उठाने पर होगी। तो बस याद रखिएगा, एक तो हॉकी टीम कैप्टन को उनका नाम और भारतीय की महान दीवार इनको कहा जाता है। फिर इसके बाद में अपने बात करते हैं, केरल में कार्यकर्ता 22 को हर घर में श्री राम ज्योति जलाएं, मंदिरों को साफ सुथरा करें। मोदी ने त्रिशूर के गुरुवायूर मंदिर में की पूजा अर्चना। देखो केरल कोच्चि का त्रिशूर और मंदिर का नाम है गुरुवायूर मंदिर। गैर हिंदू का प्रवेश इसके अंदर वर्जित है। भूलोक बैकुंठ के उपनाम से भी जाना जाता है। चौदहवीं शताब्दी में यह बना था और श्री कृष्ण जी के बाल रूप में ही इसको जाना जाता है। तो गुरुवायूर मंदिर भगवान गुरुवायु वायुरपन भगवान कृष्ण को समर्पित है। केरल में हिंदुओं के लिए महत्वपूर्ण पूजा स्थल है। मोदी ने कोच्चि में 4000 करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं का उद्घाटन किया है।
उत्तर पूर्व में दुर्गम पहाड़ी व खराब सड़कों से गुजरी राहुल की भारत जोड़ो यात्रा। दो यात्राएं हो गई है। एक आपको पता है कि जो भारत जोड़ो यात्रा चली थी वो 7 सितंबर 2023 से कन्याकुमारी से शुरू हुई थी और 29 जनवरी 2023 को समाप्त हुई थी श्रीनगर। या हम ये कह सकते हैं कि दक्षिण से शुरू हुई उत्तर तक पहुंच गई। अब ये दूसरा जो चरण शुरू हुआ है ये मणिपुर से शुरू हुआ है, एक तरफ से हम कह सकते हैं पूर्व से 14 जनवरी 2024 से शुरू और 20 मार्च 2024 तक चलेगी चलेगी। गुजरात में ये समाप्त होगी, मणिपुर से गुजरात, और पहले हम कह सकते हैं कि कन्याकुमारी से श्रीनगर। बस याद रख लेना कि दो बार और किस तरीके से। कर्ज में फंसकर मालदीव का भी होगा वही हाल जो श्रीलंका का था। तो आप सब जानते हैं कि अब इस समय जो सुर्खियां हैं वो मालदीव है। तो मालदीव की राजधानी कौन सी है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मान लीजिए आपसे पूछा जा सकता है राष्ट्रपति कौन है, है ना। क्यों? क्योंकि भाई अभी मोदी जी चले गए थे लक्षद्वीप, और लक्षद्वीप में जैसे ही पहुंचे तो मालदीव को लगा कि हमारा जो टूरिस्ट है उस पर काफी प्रभाव पड़ेगा, तो आनन फानन में कुछ स्टेटमेंट दे दिए और वो आ गया गले के अंदर। इसी समय राष्ट्रपति साहब जीते ही थे मोहम्मद मोइजू, तो उनको भी दिक्कत हुई कि अब तो भारत लग रहा है हाथ से गया, तो उसने फिर चीन से काफी नजदीकियां बना ली। इनको लगा कि चीन हमें ज्यादा हेल्प करेगा, लेकिन इनको ये नहीं पता कि अरे चीन कहाँ से आएगा और कहाँ आप भारत की बराबरी कर रहे हो इसकी। लेकिन कोई बात नहीं, अपने को याद रखना है। मोइजू ने चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग शी जिनपिंग से मुलाकात की, तो चीन का राष्ट्रपति भी याद रख लेना और इधर मालदीव का राष्ट्रपति भी याद रख लेना। आज ही के दिन यानी 18 जनवरी को पहली एक्स रे मशीन का प्रदर्शन। अठारह सौ छियानवे में अमेरिका में आज ही के दिन हेनरी लुई स्मिथ ने हेनरी लुई स्मिथ ने पहली बार एक्सरे मशीन प्रदर्शित की। यह मेडिकल दुनिया की बड़ी उपलब्धि है। आपको पता है ना, एक्सरे मशीन का आविष्कारक था विल हेलम कोनराड रंटजम, और 1904 में जब इसे सार्वजनिक रूप से लागू किया तो उस समय था मिलेक लेरेनम द्वारा इसे सार्वजनिक रूप से लागू किया गया। आनंद से ऊपर प्रज्ञानंदा, हालांकि इसका जो पूरा नाम है ना वो है रमेश बाबू प्रज्ञा आनंद। रमेश बाबू प्रज्ञा आनंद।
कम उम्र में चौथा व्यक्ति ग्रैंड मास्टर खिताब जीतने वाला, याद रखिएगा। तो एक ये भी याद रखिए, रैंकिंग में पांच बार के वर्ल्ड चैंपियन विश्वनाथ आनंद से आगे निकले 18 साल के भारतीय युवा। तो वर्ल्ड चैंपियनशिप को हराने वाले दूसरे भारतीय बने हैं। क्लासिकल शतरंज में मौजूदा वर्ल्ड चैंपियन को हराने वाले दूसरे भारतीय प्रगनंदा पिछले साल की डिंग को हरा चुके हैं और हालांकि तब डिंग वर्ल्ड नंबर दो ग्रैंड मास्टर थे। बड़ी बहन वैशाली भी शतरंज खेलती है। 2023 में भारत की तीसरी महिला ग्रैंड मास्टर बनी थी। तो बस सुर्खियों में है, इंपॉर्टेंट है। पहली गेंद पर विकेट लेने वाले तेईसवें खिलाड़ी हैं जोसेफ। ये विश्व में तेईसवें नंबर पर है, लेकिन आप याद रख लेना कि भारत से कल को पूछे क्या कोई भारत से भी ऐसा खिलाड़ी था जिसने पहले गेंद के ऊपर विकेट लिया हो, तो याद रखिए भारत से नीलेश कुलकर्णी एक बॉल पर विकेट लिया था, श्रीलंका के मरवन अट्टापट्टू को आउट किया था इन्होंने, और इनका नंबर है सोलहवां। इनका नंबर पूछे तो सोलहवां। और ये जो पहली गेंद पर विकेट लेने वाले तेईसवें खिलाड़ी बने हैं, ये जोसेफ ने डेब्यू मैच में छत्तीस रन बनाए थे। जोसेफ ऑस्ट्रेलिया और वेस्टइंडीज के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज पहले मुकाबले का ओपनिंग दिन दोनों ही टीमों के लिए मिला जुला रहा। तो बस ये थोड़ा सा याद रखिएगा। तो ये थी आज की ताजा खबर। ये सभी पुस्तकें मार्केट में उपलब्ध है, एक बार आप विजिट जरूर करें। और ये जो ऑफर है ये शुरू कर चुके हैं, बस ये मान लो कि अब से शुरू है और बाईस लास्ट है। तो जो भी भाई बंधु ऑफलाइन संस्थान में प्रवेश लेना चाहें, ऑनलाइन चाहें, उसका फायदा आप जरूर उठाएं। ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।